प्रदेश में लोकसभा और विधानसभा उपचुनाव की तारीख नजदीक आते ही राजनीतिक दलों का चुनाव प्रचार, ताबड़तोड़ बैठकें और जनसभाएँ लगातार जारी है। धर्मशाला विधानसभा क्षेत्र से भाजपा प्रत्याशी सुधीर शर्मा बूथ लेवल पर चुनाव प्रचार कर रहे हैं। सुधीर शर्मा का कहना है कि उनका चुनाव चिन्ह जरूर बदला है, लेकिन विकास कार्य पहले की तरह जारी रहेंगे। आइए देखते हैं हमारे संवाददाता विपिन शर्मा की सुधीर शर्मा से खास बातचीत।
सुधीर जी, सबसे पहले जानना चाहेंगे कि किस तरह का रिस्पांस जो है आपको मिल रहा है? बहुत कम वक्त जो है वो विधानसभा के लिए चुनावों में बचा है, तो किस तरह का रिस्पांस मिल रहा है आपको?
अच्छा रिस्पॉन्स है और लोगों ने मन बनाया है कि भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान करना है, प्रदेश में बदलाव करना है, क्योंकि जो सरकार कांग्रेस की रही है प्रदेश में सुखविंदर सिंह सुक्खू के नेतृत्व में वो पूरी तरह से विफल रही है और लोगों के साथ झूठी ऐसी बातें करके आप सत्ता में कैसे रह सकते हैं। और उन्हीं के चलते तो ये उपचुनाव आया। वही तो झगड़ा है कि जो विकास के काम हैं, लोगों के अपने काम हैं, जब वो नहीं हो पा रहे तो उसके चलते ये परिस्थितियाँ पैदा हुई हैं। तो अच्छा रिस्पॉन्स है लोगों में।
बिल्कुल, तो अभी जो विधानसभा चुनाव हो रहे हैं उसमें अगर हम मुद्दों की बात करें तो क्या मुद्दे हैं धर्मशाला विधानसभा चुनाव में?
देखिए, धर्मशाला से बहुत सारे कार्यालय यहाँ से चले गए जब से ये सरकार बनी। उसके बाद केंद्रीय विश्वविद्यालय है जिसका काम रोक दिया गया है। हमारा चैतरू में जो आईटी पार्क है उसका काम बंद कर दिया। हमारे यहीं पर जो है वो यूनिटी मॉल डगवार में आया, एक दिया प्रधानमंत्री मोदी जी ने हर प्रदेश को, डगवार में बनना था। अब इन्होंने उसका मुद्दा चला दिया कि शिमला ले जाऊंगा। तो और उसके साथ डगवार में हमारा मिल्क प्लांट बनना है, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड का पैसा है, केंद्र का पैसा है।
सुधीर जी, जो भाजपा के पिछले विधानसभा चुनावों में प्रत्याशी थे राकेश चौधरी की बात कर ले, वो भी निर्दलीय चुनाव प्रचार में जो है अब कूद चुके हैं। क्या लगता है ये कहीं समीकरण खराब तो नहीं करेगा या नुकसान तो नहीं इसका विधानसभा चुनाव में आपको होगा?
नहीं, देखिए, चुनाव चुनाव है, वो भी एक प्रत्याशी हैं, मैं भी एक प्रत्याशी हूँ, कांग्रेस के भी एक प्रत्याशी हैं। अपना अपना चुनाव लड़ना है, अपनी अपनी बात रखनी है लोगों के सामने। अंतिम निर्णय तो जनता करती है। हमारी लड़ाई तो सुखविंदर सिंह सुक्खू के साथ है। हम सरकार बदलने के लिए लड़ रहे हैं और चार तारीख के बाद परिवर्तन प्रदेश में करना है, हमारी वो लड़ाई है।
बहुत कम समय अब जो है विधानसभा चुनाव के लिए बचा है, किस तरह की अपील जो है धर्मशाला के लोगों से करना चाहेंगे?
देखिए, मैं तो ये कहना चाहूँगा धर्मशाला की जनता से कि जहाँ देश में प्रधानमंत्री जी तीसरी बार शपथ लेंगे, ये उनका स्वर्णिम कार्यकाल होगा। हमको भी उस कार्यकाल में उनके साथ चलना है, उसका हिस्सा बनना है।